राम राम जी सबको, आपका दिन मंगलमय हो। मैं ईश्वर से कामना करती हूँ, आप हमेशा खुश और स्वस्थ रहें। आज हम बात करेंगे वज़न घटाने के बारे में जो कल बात कर रहे थे, उसके बारे में। उस पर हमें क्या चीज़ करनी चाहिए, शरीर में कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, क्या प्रॉपर तरीका है और क्या गलत तरीके हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको ये पता होना बहुत ज़रूरी है कि आपका वज़न बढ़ने का कारण क्या है। मुख्य रूप से तीन कारण हो सकते हैं। एक तो देखिए थायराइड। आज के टाइम में महिलाओं में बहुत ज़्यादा, कुछ एक पुरुषों में भी देखने को मिलता है। दूसरा, फैटी लीवर होना। तीसरा, खाना खाते ही जैसे यदि शुरुआत में मोटापा बढ़ता है, जहाँ फैटी लीवर भी ना हो, थायराइड भी ना हो, तो बिल्कुल भी वर्कआउट ना करना, चीनी, ग्लूकोज ये चीज़ें ज़्यादा लेना, जो चीज़ें ज़्यादा खा रहे हैं उतना हमने एनर्जी लगाई नहीं, खाना खाते ही लेट जाना, ये सब कारण रहते हैं। और कुछ एक का पेट यदि बढ़ता है तो बैठे बैठे काम करना। वैसे मुख्य रूप से आपको दोनों कारणों में एक तो रोग मिल ही जाएगा, चाहे थायराइड हो चाहे फैटी लीवर हो, क्योंकि जिनको मोटापा है फैटी लीवर ऑटोमेटिकली हो जाता है। तो पहले आप कारण पता करें कि आपको मोटापा किस कारण से हुआ है। मोटापा कम करना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन रोग खत्म करना जरूरी है। आप पहले कारण देखें आपको किस कारण से मोटापा हुआ है, पहले उस कारण का आप उपचार करें, रोग खत्म करें, मोटापा ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा। उसके साथ आप कुछ एक चीजें ऐड कर सकते हैं, जैसे एक्सरसाइज हो गई, प्राणायाम हो गया, तो क्या हो कि आपको कोई दिक्कत ना हो। अब थायराइड क्या है? जो हमारे गले में थायराइड ग्रंथि है उसका काम क्या है, ये सबको थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी जानकारियां पता होना चाहिए। थायराइड ग्रंथि एक हार्मोन रिलीज करती है जो हमारे शरीर में कुछ एक चीजों में बहुत बड़ा योगदान देती है। जो हार्मोन्स खून में मिलता है उसका क्या योगदान है? एक तो वो हार्मोन्स कैल्शियम में जो हड्डियों के बीच में द्रव्य बनता है उसको बढ़ाने में, बनाने में मदद करती है। आपने देखा होगा जिसको लंबे टाइम से थायराइड हो और किसी को तो थोड़े दिनों में भी कैल्शियम की कमी मिलेगी आपको। तो यही कारण है कि हमें कैल्शियम की कमी क्यों हुई, जो एक एक्स्ट्रा स्रोत था। वैसे तो कुछ कैल्शियम हमें खाने पीने से मिलती है, लेकिन बॉडी खुद जनरेट करे उसकी थोड़ी ना कंपैरिजन होगा कि थायराइड जो ग्रंथि है उसने कैल्शियम कम जनरेट करना कर दिया है तो वो कमी ऑटोमेटिकली आ जाएगी। दूसरा, हार्मोन्स इम्बैलेंस होते हैं जिसकी वजह से आपको यूट्रस के पीसीओडी, पीसीओएस, बच्चा कंसीव करने में इस तरह की दिक्कत आती है। और यदि ज़्यादा हार्मोन्स इम्बैलेंस हो गए तो आपने देखा होगा लेडीज़ को शरीर पर बाल बहुत आ जाते हैं, चेहरे पे पुरुषों की तरह बहुत भद्दे लगते हैं। तो ये चीज़ें हैं। तो इसको कंट्रोल रखना बहुत ज़रूरी है। ये यदि ज़्यादा हार्मोन्स रिलीज़ करने लग जाए या इम्बैलेंस हो जाए, इसमें स्वेलिंग आ जाए तो भी दिक्कत। यदि ये हार्मोन्स कम करें और कम तो देखिए दोनों कंडीशन में ही करेगी, प्रॉपर नहीं करेगी, सही से नहीं करेगी, इसमें स्वेलिंग है या सुकड़न है, दोनों ही कारणों में ये खराब करती है। तो इसका नॉर्मल हार्मोन्स चलना, इसका नॉर्मल रहना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए ये रोग ना हो, ये हम खुद ही बना लेते हैं रोग। होने का कारण क्या है अब थायराइड? थायराइड होने का कारण हमारे पेट से ही शुरू होता है। शुरुआत से हम चीज़ की बेस नहीं पकड़ते कि ये रोग शुरू कहाँ से। जन्मते बच्चे को तो कुछ रोग नहीं होते, पशु पक्षियों को तो नहीं होते ऐसे रोग, क्यों नहीं होते? उनके कारण है। वो शाम को दिन ढलने के बाद खाना नहीं खाते, बेसुधा खाना नहीं खाते, और जो है सोने उठने का उनका एक टाइम है, कार्य करने का एक टाइम है। हमारी वो चीज़ नहीं रही, हमने खुद का रहन सहन, काम करने का तरीका, खान पान का सब कुछ बिगाड़ के रख रखा है, उसकी वजह से ये सब हो रहा है। तो आप देखेंगे कि हम थोड़ा अपना डाइट चेंज करके, थोड़ा प्राणायाम करके, थोड़ा योगा करके इन सब चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। थायराइड की जैसे बात बता रही थी, गंदी गैस पैदा होना, ज़्यादातर यूट्रस से गंदी गैस पैदा होना, नहीं तो अब गंदी गैस बनेगी उसकी वजह से आप बाहर के उदाहरण से यही समझ सकते हैं कि गैस का जैसे दबाव शरीर में बढ़ा तो इसमें स्वेलिंग आ गई और इसने अपना काम ढंग से करना छोड़ दिया। सबसे पहले ये छोड़ेगी, बाद में बहुत सी चीजें बिगाड़ देगी। यदि कैल्शियम की कमी हुई किसी को तो हड्डियों की कमजोरी और इस तरफ ये रोग हो जाते हैं, हड्डियां टूटना, हड्डियों में दर्द होना, ये सब। और किसी किसी को यदि वो वहां नहीं तकलीफ दे रही तो शरीर में गांठें बनना शुरू हो जाती हैं, ट्यूमर्स बनना शुरू हो जाती हैं, रसोलियां जो हैं वो बनना शुरू हो जाती हैं। जगह जगह सर में हो गई, गले में हो गई, हाथों पे हो गई और छाती में, चेस्ट में हो गई तो हम तो बहुत परेशान हो जाते हैं। पता कीजिए किस कारण से है। छाती की गांठें भी कुछ एक तो कैंसरस होती है, लेकिन शुरुआत की कुछ एक गांठें कैंसरस नहीं होती, वो केवल कैल्शियम की कमी से बनी होती है। थोड़े प्राणायाम कीजिए, कैल्शियम को प्रॉपर कीजिए, थायराइड को कंट्रोल कीजिए, तो सब चीजें नॉर्मल हो जाएगी। अब आप बोलोगे ये थायराइड इतना है तो इसको कंट्रोल कैसे करें? एक तो धनिया पत्ते की चटनी या सूखा धनिया उबाल के बहुत ही उत्तम है, सभी ने बताया है, सभी ने इस पे रिजल्ट पाया है, बहुत अच्छा है। यदि आप कच्चा धनिया की चटनी खा रहे हैं तो उसमें आप कुछ एक पत्ते तुलसी के भी ऐड कर दें, और नहीं तो तुलसी के पत्ते वैसे ही आप नॉर्मल लेते रहें तो वो भी बहुत अच्छा है थायराइड के लिए। दूसरा, उज्जाई प्राणायाम आपको करना ही करना होगा। यही एकमात्र एक्सरसाइज है जो यहाँ अंदर गुंजन, गर्मी, घर्षण, इसका जो हम बोले तो अभ्यास जो है वो यही करवा सकता है, तो आप जरूर से करें।
अभ्यास भी हो गया, खाने पीने का भी हुआ। खाने पीने के लिए थोड़ी सी चीज़ें और ऐड कर दें आप। क्या कर सकते हैं, यदि पथरी नहीं है तो चूना लें, कैल्शियम की कमी है पहले साथ के साथ उसको भी थोड़ा पूरा कर ले तो कहीं शरीर में गांठ ना पड़े। तीसरा, आप देखेंगे कि एक चूर्ण बना के आप रख सकते हैं जो आपकी पाचन शक्ति को भी सही रखेगा, थायराइड को भी कंट्रोल रखेगा, मोटापे को भी कम करेगा। क्या चूर्ण है? 100 ग्राम सौंफ, 50 ग्राम जीरा, 50 ग्राम अजवाइन, तीनों को बिल्कुल हल्का सा रोस्ट करके पीस के रखें। दोनों टाइम खाना खाने के एक एक घंटे बाद गुनगुने पानी से लें, बहुत ही अच्छा है। जब इसके साथ आप यदि एक्सरसाइज आधी भी करेंगे तो भी आपका वजन घटना शुरू हो जाएगा। ये चीज है। फैटी लीवर है तो उसको टाइम चाहिए। फैटी लीवर मैं बोल दूं तीन दिन में ठीक हो जाएगा, हाँ लीवर डिटॉक्स कुछ एक दिन में आप कर सकते हैं। लीवर में जो रोग आते हैं वो ना एक दिन में आते हैं ना एक दिन में ठीक होते हैं, उसको टाइम चाहिए कम से कम तीन महीने। लीवर की प्रॉब्लम को ठीक करना है, टाइम लगेगा। मैं आपको बोल दूं तीन दिन में लीवर डिटॉक्स होगा, सात दिन में होगा, कहने की बात है जी, नहीं होगा। कैसे हो सकता है वो तो देखिए कुछ एक जो हैं संस्थान हैं आयुर्वेदिक वो करवाते हैं। और आप, मैं आपको घर पे अकेले करने का नहीं बोलूंगी, आप किसी की सानिध्य में करें। वो एक तीन दिन का उपवास होता है जिसमें पानी भी बहुत कम, शरीर की बहुत ही कम जरूरत के अकॉर्डिंग वो देते हैं। पूरे तीन दिन सोना भी नहीं है, रात को भी नहीं सोना, खाना को पानी के अलावा बिल्कुल कम पानी पीना, और वो भी वो अपने अकॉर्डिंग देते हैं। ये एक तरह का उपवास होता है जिसमें पूरी बॉडी क्लीन करते हैं। तो वो करवाते हो तो उसमें तो मैं कहूँगी कि सेवेंटी एट्टी परसेंट तक लीवर ठीक हो जाता है। उसके बाद बीस परसेंट के लिए उसे डाइट चाहिए हफ्ते दस दिन तक, जो एक हमें अच्छे कंसल्ट जो कर सकते हैं उसके अंडर रह के ही ये काम करना है। यदि आपको थोड़े बहुत भी रोग हैं तो ऐसा रिस्क घर पे ना लें, और वैसे भी अकेले में ये काम ना करें, ना ही आप कर पाएंगे ना ही आपको उसकी पूरी नॉलेज होगी। तो ये एक सानिध्य बहुत जरूरी है। आप किसी स्पेशल आश्रम या जिनका ये क्लिनिक बना हुआ है आप वहां पे जाके कर सकते हैं। उसके अलावा मैं बोलूँ लीवर एक दिन में ठीक होगा, दो दिन में होगा, तो जी नहीं होगा। कहने को तो क्या है, कुछ भी कहो। लीवर यदि फैटी है तो आपको अनुलोम विलोम, कपालभाति, भस्त्रिका ये चीजें करनी ही पड़ेंगी। कॉम्बिनेशन है इनका एक। आधा घंटा अनुलोम विलोम करो, पंद्रह मिनट कपालभाति करो, पंद्रह मिनट भस्त्रिका करो, और दिन में जितनी बार हो लंबे गहरे सांस लो, तो उससे लीवर को बहुत मदद मिलती है ठीक होने में। और टाइम लगेगा, टाइम दीजिए, वजन भी घटेगा, लीवर सही होगा तो थायराइड सही होगी तो भी वजन घटेगा। अब कुछ एक बोलते हैं कि डब्बा बंद चीजें हमें तो जो कैप्सूल्स वगैरह आ रहे हैं या चूर्ण आ रही है ये खाने से हो जाएगा, नहीं होगा जी। आपको यदि डब्बा बंद चीजों में इतनी ताकत होती, आप खुद सोच के देखिए। आपको मैं कोई कंपनी का नाम ले नहीं लूंगी, किसी का बहिष्कार मैं नहीं कर रही हूँ, सबका अपना अपना काम है, अपनी अपनी रोजी है।
आपको खुद को नॉलेज होनी चाहिए, आपके लिए क्या चीज़ अच्छी है, आपके बच्चों के लिए क्या चीज़ अच्छी है। आप एक बात बताइए कि यदि डब्बा बंद चीज़ों में इतनी ताकत होती तो वो हमें घरेलू चीज़ों के साथ लेने को क्यों बताई जाती? अब आप बच्चों को बोल देते हो, कुछ एक पाउडर्स चला रखे हैं, ये दो हड्डियाँ मज़बूत होगी महिलाओं को, ये दो हड्डियाँ मज़बूत होगी, हाइट बढ़ेगी, किसमें दो? दूध में दो, दूध में मिला के दो। तो दूध में ही क्यों मिलाना? यदि उसमें ही ताकत इतनी है तो पानी के साथ लीजिए उसको। उसमें ही ताकत है तो उसको पानी के साथ लीजिए, दूध की क्या ज़रूरत है? दूध तो खुद में इतना परिपूर्ण है, खुद में इतना परिपूर्ण है दूध तो कि यदि अकेला पिया जाए तो उसके गुण ही अलग हैं। हमने तो उसको कचरा मिला मिला के खराब कर रखा है। दूसरा, वज़न घटाने के लिए ग्लूकोज बॉडी में बिल्कुल कम कर दीजिए, लगभग खत्म के बराबर। ग्लूकोज खत्म कैसे करेंगे? चीनी, मीठा जो भी चीजें हैं सभी बंद करें। एक कनक में ग्लूकोज होता है तो थोड़ा अनाज चेंज कर लें आप मौसम के अकॉर्डिंग। मिलेट्स खाएँ तो वो तो सबसे ही अच्छे हैं। मिलेट्स नहीं प्रेफर हो रहे आपको, मिलने में असुविधा है या कुछ भी आप ले लीजिए, कोई भी कारण हो सकता है किसी का। तो अनाज बहुत और हैं जिनमें ग्लूकोज कनक से कम होता है, तो कुछ एक दिन वो खाएँ आप। तो ये चीजें हैं। पानी ज्यादा पिएं, गुनगुना पानी पिएं। सुबह एक वो काढ़ा बना लें, थोड़ा अदरक, थोड़ा दालचीनी का टुकड़ा, थोड़ी काली मिर्च, थोड़ी सी उसमें आप ये हल्दी डाल के, और बाद में थोड़ा ठंडा होने पे इस पे नींबू मिला के पी लिया। एक जो हाई ब्लड प्रेशर के मरीज हैं, गर्म पानी, शहद, नींबू ये मत पीना, ब्लड प्रेशर इतना बढ़ता है, हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है पेशेंट को, घर पे कंट्रोल ही नहीं होता। तो कहीं कोई बड़ा नुकसान ना हो जाए वजन घटाने के चक्करों में। अपनी सेहत का ध्यान रखें पहले, क्या रोग है, आपको क्या चीजें लेनी है, क्या नहीं लेनी है। ये चीजें बोलने को नहीं बोल रही, मेरे साथ प्रैक्टिकल हुए हैं इन चीजों के, मिले हैं मुझे ऐसे लोग जिन्होंने गर्म पानी शहद पिया, बहुत ज्यादा ब्लड प्रेशर बढ़ गया। अब किसी के कमर दर्द का इशू था तो किसी ने बताया पीपल के पत्ते पानी में उबाल के लो, कुछ एक ब्लॉकेज निकल जाती है, और हमारी कमर तो जयपुर से भी ठीक नहीं हुई और उस चीज़ से ठीक हो गई। तो कोई ब्लड प्रेशर का मरीज था, उसने पी लिया, तो दो दिन तक हॉस्पिटलाइज रहना पड़ा, इंजेक्शन से भी बीपी कंट्रोल नहीं आया, बहुत क्रिटिकल कंडीशन हो गई थी। तो इन चीज़ों का थोड़ा सावधानी से बर्ताव करें। मैं ये नहीं कह रही कि मैं जो कुछ बता रही हूँ वो है तो नेचुरल, आयुर्वेदिक, घरेलू भी, ये खराब कैसे करा। आपकी बॉडी का आपको पता होना चाहिए आपके क्या रोग हैं, आपको क्या शूट करेगा, क्या नहीं करेगा। यदि आपका पित्त पहले से बढ़ा हुआ है, हार्ट की प्रॉब्लम है, हाई ब्लड प्रेशर की है, तो इन चीज़ों को देखें जो शरीर में गर्मी ना बढ़ाए। गर्मी बढ़ाई खून का प्रेशर बढ़ेगा। बाहर की चीज़ों से समझ लीजिए इन चीज़ों को।
अब तेल गर्म होगा तो उबाले तो खाएगा वो। खून गर्म हुआ, उबाले आए उसके अंदर, उसमें यदि कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है तो फिर पंपिंग में दिक्कत होगी तो ब्लड प्रेशर बढ़ेगा। और ब्लड प्रेशर क्या है? कोई बाहर की या बड़ी चीज़ नहीं है। इसको आप चंद्रभेदी करना शुरू कर दें तो ब्लड प्रेशर बहुत जल्दी से कंट्रोल होता है। प्याज के रस का सेवन शुरू कर दें आप, ब्लड प्रेशर बहुत जल्दी कंट्रोल होता है। और कंट्रोल छोड़ो, क्योर तक होते हैं इसमें। अब अर्जुन की छाल कोई बता देता है ले लो, और दस में से दो मरीज को शूट नहीं करती। कारण क्या रहता है, हाई ब्लड प्रेशर है और वो गर्म पीते हैं उसको, तो फिर वो खराब करती है। उसकी तासीर भी गर्म, ऊपर से गर्म गर्म पी ली। तासीर को ठंडा करने के लिए उसमें सफेद चंदन मिलाइए। अनुपात क्या रहेगा, एक अनुपात चार रहेगा। अर्जुन की छाल ज्यादा रहेगी, सफेद चंदन कम रहेगा। तो ये चीजें होती है। वजन घटाने की जो बात कर रही थी उसमें मैंने आपको चूर्ण बताया, एक मुलेठी का चूर्ण भी आप ऐड कर सकते हैं। मुलेठी का चूर्ण कैसे लेना है, मुलेठी को साबुत लाइए, बिल्कुल हल्का सा तवे पे रोस्ट कीजिए, पाउडर बनाइए, दो चुटकी पाउडर दिन में खाना खाने के तीन घंटे बाद गुनगुने पानी से लेना शुरू करें। हार्मोन्स बैलेंस होंगे और वजन भी घटेगा। अब खाने में जो चीजें हैं, एक तो सुबह का खाना खाना है, आठ से दस बजे के बीच में आप खा लें। पहले यदि सैलेड आपको खाने हैं तो भर प्लेट पहले सैलेड खाएं, फिर खाना खाएं। फ्रूट ऐसी चीज है वो अकेले खाने हैं, सैलेड भी खाने के बीच में नहीं खाना। अब खाने के बीच में भी यदि आपको कोई सैलेड चाहिए तो वो केवल तीन ही चीजें हो सकती है, अदरक, लहसुन, प्याज। इनको आप कद्दूकस करके खाने के साथ में रखें, थोड़ा थोड़ा बीच में लेते रहें, तो ये बहुत अच्छा टॉनिक है और आपको पता ही नहीं चलेगा कब आपकी पूरी बॉडी को वैक्सीनाइज कर देगा ये। सोच भी नहीं सकते क्या क्या अद्भुत लाभ होंगे इस चीज के। तो ये चीज कीजिए। शाम को आप सूरज ढलने से पहले खाना खाएं, शाम के खाने का ध्यान रखें, भारी खाना नहीं खाना है। कड़ी दाल यदि आपको बनानी है तो सुबह के टाइम बनाएं, शाम को बनानी है तो पांच बजे आप खा लें उसको, तो फिर वो हजम होगी। पुराने टाइम में जब बनती थी, लाइट की इतनी सुविधा नहीं थी, शुरुआत जब इस चीज की हुई थी तो वो टाइम से खा लेते थे, खाने के बाद भी कुछ काम करते थे तो वो हजम हो जाती थी। अब आप यार कढ़ी बना रहे हो, बेसन की बना रहे हो, चना वाई कर रहा है क्योंकि हम काम नहीं कर रहे, और वो भी रात को दस बजे खा रहे हो, फिर खट्टी डकारें आएंगी। हर किसी को तेजाब बनता है और वही तेजाब खून में बन के हार्ट की प्रॉब्लम कर रहा है, तो क्यों इतना रिस्क लेना। मूंग के आटे की कढ़ी आप बना सकते हो, सुबह बनाएं, चने की बनाने हैं तो उससे कभी आपको तेजाब नहीं होता। कौन सी शर्म है सुबह कढ़ी बनाने में, लोगों के घरों में बनती नहीं, क्या शर्म क्या है। ठीक है कढ़ी बनेगी, छाछ नहीं लेनी पड़ेगी साथ में, वही छाछ कढ़ी में काम आ गई आपको।
एक शाम को कभी भी छाछ दही ना लें। एक तो जो आप इम्बैलेंस कर देते हो चीज़ों को, वज़न घटाने के लिए छाछ लेनी है, दिन में पिए आप। आपको खाना दस ग्यारह बजे खाना है, उससे पहले दो तीन बार पी ले, पेट की बहुत अच्छी सफ़ाई होती है। सुबह खाली पेट आप छाछ पीना शुरू कीजिए, जीरा, काला नमक, काली मिर्च डाल के तीन चार बार पीजिए, लगातार पीजिए तो आप देखेंगे पेट बहुत साफ होगा आपका। और प्राणायाम आपको करना ही पड़ेगा। एक आपने खाने का रूटीन बदला, एक वजन घटाने के लिए कभी भी शाम का खाना बंद ना करें। कुछ एक क्या कहते हैं, कुछ एक दिन शाम की रोटी छोड़ दो तो आपको वजन वैसे ही घट जाएगा। एक बार घटेगा, शरीर में कमियां आएंगी, कमजोरी आएगी, सुस्ती आएगी, चेहरे की जो रौनक है वो खत्म हो जाएगी। तो ये काम आप बिल्कुल भी ना करें। टाइम से खा लो आप, हल्का खा लो, दलिया वगैरह बना लो कोई अनाज का, आप वो ले लो। तो ये सब चीज़ें आप कर सकते हो, तो इससे वज़न घटेगा। जो चीज़ें चूर्ण वगैरह आपने खा लिया, जो नेचुरल बनाया है, और कुछ खान पान में बदलाव किए, पनीर वगैरह खाना है सुबह खाएं, शाम को ना खाएं। मैं ये नहीं कह रही ना खाएं, पनीर अच्छा है, लेकिन घर का बना हुआ। बाहर वाला यदि आपकी आंखों में तसल्ली वाला है तो ही लें, बाकी किसी की कोई गारंटी नहीं है कि आप क्या चीज़ खा रहे हैं। आजकल जो शादियां हैं उनमें लोग खाना खा के आते हैं, बच्चे तो बच्चे, बड़ों के आपने देखा होगा पेट में बहुत भयंकर दर्द और पेट खराब, पेट खराब और भयंकर दर्द, और तीन तीन चार चार दिन तक डाइट समझ ही नहीं आती क्या खाएं क्या ना खाएं, कैसे ठीक होएं। तो वो एक पनीर ही है जो आपको खराब कर रहा है, बाहर का जो टेंट में आप खा के आए हैं। एक शादी में ऐसी चीज़ें ना खाएं। आप क्या करते हैं, नंबर वन स्टार से लगते हैं, सभी चीज़ें चेक करते हुए आते हैं और लास्ट तक खा के जाते हैं। ये एक बहुत ही, क्या बोलूँ मैं, पैसे खराब करने का ही बोल सकते हो इसको। लोगों ने प्रचलन बना लिया है बहुत सारी चीज़ें करना और वेस्ट करना, ये शौक है, हमारा रुतबा दिखा रहा है। क्या रुतबा दिखा रहा है? चलो दिखाने वाला दिखा रहा है, किसी को मना थोड़ी ना कर सकते हैं। खुद पे तो कंट्रोल रखिए। पहले आप लगे, आपने तला फला जो नमकीन फ्राइज हैं वो खा लिए, उसके बाद मीठे खा लिए, उसके बाद चपाती और खा लिए, रायता पी लिया, फिर इधर आए, कॉफ़ी, ठंडा, आइसक्रीम। क्या ठंडे के साथ गरम, गरम के साथ ठंडा, खट्टे के साथ दूध, दूध के साथ खट्टा रोटी, ये एक मिक्स ना करें। जितनी शरीर को ज़रूरत है उतना ही खाएं अपने अकॉर्डिंग। एक दिन में फिर उतना खा के क्या हो जाएगा? उल्टी का आप शरीर खराब ही करोगे, बोलोगे एक दिन में क्या खराब होता है। तो इतना ठूस लिया लीवर को, तो जितना एक महीने की एक्सरसाइज से ठीक नहीं किया उतना एक दिन में खराब कर लिया। तो ये ना करें, अपना रूटीन चलने दें, आप आसानी से वजन घटाएं, बाहर के चक्करों में आप बिल्कुल ना पड़े। आज तो देखिए थायराइड का आपको उपचार बताया, और फैटी लीवर के लिए तो एक्सरसाइज बताई और एक जो काढ़ा है, एक अदरक का टुकड़ा बहुत अच्छा है, कोलेस्ट्रॉल भी कम करेगा, लीवर के लिए भी बहुत अच्छा है। तो वैसे आप काढ़ा भी बना सकते हैं यदि कोई हाई ब्लड प्रेशर का मरीज ना है तो, हार्ट का मरीज ना है तो। तो ये चीज़ें आप थोड़ी ध्यान में रखें। और फैटी लीवर के लिए एक्सरसाइज ज़रूरी है, प्राणायाम ज़रूरी है, टाइम लगेगा, तो ये सब चीज़ें हैं। इस तरह से आप अपना वजन घटाएं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि घर की माताएं बहनें टाइम है नहीं एक्सरसाइज का। और वैसे बोलूँ तो टाइम आपके पास है, आपके पास अर्ली मॉर्निंग में टाइम नहीं होता। मानी बात आपकी कि सुबह उठते ही आपको बच्चों को भी रेडी करना है, घर का भी काम है, तो योगा प्राणायाम नहीं कर पाते। या तो थोड़ा सा जल्दी उठना शुरू करें। अब तो तीन महीने सर्दी में, दिसंबर जनवरी फरवरी, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, चार महीने बोलूँ मैं, तो इसमें तो रातें बड़ी है, तो आप नींद तो भरपूर है, पाँच घंटे की नींद बहुत है, आप तो छह से सात घंटे आराम से सो पा रहे हैं, ऐसे तो कोई अंत ही नहीं है। आप सुबह आराम से चार बजे, साढ़े चार, पाँच बजे भी यदि उठ रहे हैं तो सर्दी में तो साढ़े छह, सात बजे से पहले गृहिणी कोई काम ही नहीं लगती। आप योगा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यदि कोई ऐसी गृहिणी है जो योग करना चाहे सुबह अर्ली मॉर्निंग, और उसको छह बजे काम लगना है लेकिन चार बजे वो करना चाह रही है, अकेली होने के कारण नहीं कर पा रही, तो एक तो मुझे मैसेज कर सकते हो, यदि संभव हुआ तो मैं आपको जोड़ पाऊंगी। मैं करती हूँ सुबह चार बजे और मुझे कोई संकोच नहीं किसी को जोड़ने में, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज नहीं है, निस्वार्थ सेवा। और दूसरा, आप भजन चलाइए, उस समय आनंद है सुबह के चार बजे भजन आप देखेंगे, वंदना और यूट्यूब पे इतने अच्छे अच्छे, इतनी अच्छी रिदम, इतना माइंड फ्रेश, आपको एक सुकून मिल जाएगा उस समय प्राणायाम भजन के साथ करके करके देखना। मानिए मेरी, शुरुआत कीजिए आप। पहले दिन तो यदि आपने पंद्रह मिनट ही अनुलोम विलोम किया तो आपको दिन में आलस नहीं आएगा, हड्डियों में जकड़न महसूस नहीं होगी, सुस्ती नहीं होगी, सभी चीजें का फायदा होगा। धीरे धीरे टाइमिंग बढ़ जाएगी, थोड़ी थोड़ी एक्सरसाइज कर ली, उस समय एक अलग ही आपको आनंद मिलेगा। नहीं तो खाना खाने से पहले करें, नहीं तो शाम को आप दोपहर में तीन चार बजे करें, नहीं तो शाम का खाना खाने से पहले करें। चार टाइम समय होता है आपके पास। मैं भी एक गृहिणी हूँ, जीवन मैंने सभी प्रकार के जिए हैं, तो आप चार टाइम है आपके पास। आप ये नहीं बोल सकते कि सुबह उठते ही जी छह बजे उठते हैं योगा करने बैठ जाएंगे तो घर का काम कौन करेगा, ये तो एक बहाना है।
आप कर सकते हो, प्राणायाम आप कर सकते हो, योगा आप कर सकते हो खान पान में बदलाव आप कर सकते हो, टाइम से खाना आप खा सकते हो। घर के सभी यदि टाइम से खाते हैं तो बहुत अच्छा, नहीं तो आप अपना पाँच बजे सुबह वाली रोटी खाइए, बाद में खाना बनाइए, नहीं तो आप अपना जल्दी बनाइए। कैसे भी करें, शाम का खाना जल्दी खाएँ, बंद बिल्कुल ना करें, अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।